हाई फ्रेंड्स आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल EPSC Info24 में स्वागत है तो दोस्तो हम उमीद करते हैं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और खुस होंगे फ्रेंड्स यह जो वीडियो है PGT History का Practice 8 115 है तो अगर आप PGT, PGT, LTE, GIC और Assistant Professor की तयारी करें History subject से तो ये वीडियो आपके लिए है वीडियो के अंतक बने रहे है वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक करें और चैनल पे दोस्त नए है तो चैनल को जरूर सस्क्राइब कर लिजिए तो इस्टार्ट करते हैं पहला नमर कोशन जो 171 नमर से शुरूर रहा है कोशन आपका है रिगवेद के किस मंडल में सुद्र का उलेक किया गया है रिगवेद के किस मंडल में सुद्र का क्या है उलेक किया गया है तो इसका आंसर क्या होगा आप से तीसरे में B.A. चोथे मंडल में C.A. तीसरे और चोथे मंडल में D. करा है दस्वे मंडल में तो आंसर आपका जाएगा D. के साथ दस्वे मंडल में तो रिगवेद का जो रिगवेद में छुद्र सब्द का उलेक किया गया है वो दस्वे मंडल के पूरु सुक्त में किया गया है रिगवेद के दस्वे मंडल के पूरु सुक्त में जो है छुद्र अर्थात जो चार वर्ड है उनके बारे में चारों वर्डों के बारे में दस्वे मंडल के पूरु सुक्त में वर् आपका और PGT 2000 में पूछा गया कोशन है राजा की उत्पत्ति के विशे में स्वर प्रथम उलेक किस ग्रंथ में मिलता है राजा की या राज्ज का सत्ते हैं तो राजा की उत्पत्ति के विशे में स्वर प्रथम उलेक किस ग्रंथ में मिलता है आप सने कवटिल के अर्थ सास् की उत्पत्ति का जो सिध्धान्त है वो एत्रे ब्रामड में स्वर प्रथम उलेक मिलता है आपसन डी आपका सही है एत्रे ब्रामड इसको याद रखेगा व्याख्या देख लेते हैं थोड़ा सा एत्रे बड़ामण में स्वर प्रथम राजा की उत्पत्ती का सिध्धान्त मिलता है अधिकारों में व्रिद्धी के फलसरूप अलग-अलग दिशा में राजा के नाम अलग-अलग होने लगे मद्देश के जो मद्देश का राजा था उसे राजा इक आ जाता था मद्देश में वह राजा जैसे कोई भी राजा था तो मद्देश में वह राजा बोला जाता था पुरू में जो राजा होता था उसको समराट बोला जाता था पुरू देश में समराट बोला जाता था पच्छी में सुअ राष्ट बोला जाता था पच्छी में वहीर जो राजा है मतलब मुख्या जो है उसको क्या बोला जाता था स्वा राष्ट बोला जाता था उत्तर में बिराट बोला जाता था उत्तर में बिराट तथा दच्छिर में भोज कहा जाने लगा तो राजा का अलग अलग नाम मिला जिसमें मद्देश में क् चारो दिशाओं को बिजित कर लेता था उसे एक राट कहा जाता था वह राजा जो अपने चारो दिशाओं में एक बिजे कर लेता था तो उसे एक राट बोला जाता था एक राट जो अपने चारो दिशाओं में बिजे प्राप्त कर लेता था आगे देखते हैं कुछ अन्यम सत्पत्ब्रामड में मिलता है कैके के अस्वपति जो कए खै कैके यह राजा थे तो यह राजाओ के नाम दिया जेसे कह के माल ये कह के राज्य है तो उसके जो राजा है उनका नाम क्या था अस्तोपती था कासी के जो राजा थे उनका नाम था अजास सत्त्रु बिदे के राजा का क्या नाम था जनक था ये बूछा जाएगा मिलान करने से और वह Україंपर कुरू जिसकी द्धानी अगर देखे कुरु की राजधानी क्या थी असंदिवत कुरु की एक राजधानी है तो कुरु के उद्धालक आरुनी और पंचाल के प्रवाहन जाविली प्रमुख राजा थे तो इन राजाओं को आप नोट कर लिजिएगा सत्पत ब्रामर में सरवाधिक 12 रतनियों का उल्लेक हुआ है सत्पत ब्रामर में कितने रतनियों का उल्लेक मिलता है तो 12 रतनियों का उल्लेक मिलता है किस में मिलता है दोस्तों सत्पत ब्रामर में मिलता है तो इसको आप नोट करकर चलेंगे आगे देखते हैं 173 नमर कोशन है आपका निमलिखित में कौन एक गरंथ वयदिक कालिन रतनियों की सूची का उलेख करता है उलेख करता है सत्पत ब्रामर एत्रे ब्रामर अथर्वेद जाबलो उपनिसद जो है इसमें कौन है जो 12 रतनियों का क्या है उलेक करता है तो आपका आंसर जो 30 का जाएगा एक साथ जाएगा दोस्तो सत्पत ब्रामर अभी हमने उपर देखा था कि सत्पत जो ब्रामर है उसमें 12 रतनियों क उल्लेक मिलता है तो सत्पत ब्रामर में कितने रतनियों का उल्लेक मिलता है तो 12 उल्लेक मिलता है कोशन ही है कि निमलिखित में कौन एक ग्रंत वैदिक कालिन रतनियों की सूची का उल्लेक करता है तो वो कौन है सत्पत ब्रामर है जो 12 रतनियों का उल्लेक करता है इसको आप नोट करिएगा आगे चलते हैं 174 नमर कोशन है अच्छा कोशन है GIC में 2017 में पूछा गया कोशन है कोशन आपका है निमलिखित में कौन उपनिस्दों में उनलिखित कैके जनपत का एक दारसनिक राजा था अभी हमने कैके का बात किया था कैके जो जनपत है उसके राजा को हम अस्वपति आपका D के साथ जाएगा अस्वपति हमने बात किया था तो अस्वपति जो है वो कहा के राजा थे तो आपके कैके के तो कैके के जो राजा थे वो अस्वपति कासी के अजासत्रू थे विदे के जनक थे तो उसी तरह आपके जो है ए जो पंचाल के थे वो आप आपके जवाली ये कहां के थे तो पंचाल के थे इनको याद रखेंगे ये वाले पंचाल के थे पंचाल ये याद रखेगा ये कहां के राजा थे पंचाल के थे सुरुत सेन की बात थे तो सुत्र सेन इसमें से नहीं है तो उनको हम आगे देख लेंगे कभी इसमें हमको रतनियों राना चाहिए रतलीन है यहां पर यह देखना है रतनियों की संख्या कितनी थी तो बारा थी बारा राजाओं को लेकर जैसे रतनियों की संख्या कितनी थी तो बारा तो आपसन आपका सी सही हो जाएगा बारा राजाओं को लेकर तो उत्तरवैदिकार में रतनियों फसल क्या थी यह बताना है जव गेऊं और चावल जव और गेऊं मक्का और अरहर उपर्युक्त में से कोई नहीं तो 176 का आंसर क्या हो जाएगा गेऊं और चावल तो उत्तर बैदिक काल की जो सबसे प्रमुक फसल थी ओ गेऊं और चावल है गेऊं चावल आज भी है और प असुपालन उत्तर बैदिक काल के आर्थिक जीवन की मुखे आधार थे उत्तर बैदिक काल की प्रमुक फसल चावल और गेहूं थी अन्यमधपुर्ट तत्ते देख लेते हैं वाज सनेही जो है संहिता में विभिन अन्यों को बोने और पकने का समय दिया गया है तो अन्य जो होते हैं अनाच उनके बोने और पकने का समय किसमें दिया गया है तो वाज सनेई में दिया गया है वाज सनेई सहिस्ता जो है उसमें विभिन प्रकार के जो अनने उनके बोने और पकने का समय दिया गया है तो किसमें दिया गया है वाज सनेई में दिया गया है व्रीबू जो नामक वेपारी दान सील होते थे जो वीबू नामक वेपारी होते थे वीबू नामक जो वेपारी होते थे वो क्या होते थे दान सील होते थे जबकि पड़ी पड़ी जो होते थे नामक वेपारी पसुओ की क्या करते थे चोड़ी करने के लिए कुख्यात थे और पड़ी नामता वो ज्यादा क्या करते थे तो गायों की चोरी करते थे किसकी चोरी करते थे गायों की चोरी करते थे इसलिए आरे लोग इनको क्या है पड़ी करते थे तो पड़ी नामक जो वेपारी थे वो पसु की चोरीयों के लिए कुछ ख्यात थे और वहीं पर एक वेपारी जिस सर गायों का खोज गविष्टी का गया है युद्ध जैसे गाय को चुरा लेते थे जो पड़ी होते थे और उसी के बाद क्या है युद्ध होता था तो रिगवेद में युद्ध का परिया गविष्टी है इसमें 176 बार गायों का उलेख है तो 176 बार रिगवेद में गायों के लिए उलेक किया गया है तो यह याद रखना एक सो छेता बार एक सो सततर नमर कोश्चन देखते हैं और ए वीडियो जो है दोस्तों आज जो है आपका जो वैदिक काल चल रहा था वैदिक सब्वेता चल रहा था उसमें आप पूरा हो जाएगा आज आखरी वीडियो है वै वैदिक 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 जो बेद है उनको फिनार्यों की जो है उन्हीं पत्ति से संबंदित हर चीज़ तो अब पूरा वीडियो अगर देखे आठ दस वीडियो होगा आमको लग रहा है दस मिट बिस मिट का तो अगर आप पूरा देखते हैं तो आपका जैसे माल यह एक घंटा नहीं लगेगा तो आप पूरा मतलब कर लेंगे तो आपका एक रूटीन बन जाएगा वीडियो को फास्ट करकर देखिए थोड़ा बार बार देखिए जिससे कि आप एक लाए में रहते रहें अच्छा कोशन रहता है और जो व्याख्या उसका मिलता है वो समझ लि लिए आगे चलते हैं 177 नमर कोश्चन उत्तरवैदी काल में वीचडर कर सिच्छा देने वाले गुरु कहलाते थे वीचडर कर मतलब एक अस्थान से दूसरे अस्थान तक घूम कर सिच्छा देने वाले गुरु क्या कहलाते थे यह बताना है होता चरक चरण सुत तो 177 का जो आंसर है दोस्तो वो बी सही हो जाएगा 177 का बी सही कर लेंगे चरक होते थे तो उत्तरवैदी काल में वीचडर कर सिच्छा देने वाले गुरु क्या कहलाते थे चरक कहलाते थे चरक याद रखेगा चरक आप्शन भी आपका सही है और एंपी में पूछा गया कोश्च था एंपी असिस्टिन्ट प्रफेसर में उत्तरवैदी काल में वीचरर कर सिच्छा देने वाले गुरु चरक कहलाते थे इस काल में गुरु कुल सिच्छा पनाली थे अन्य महतपूर तथ्यों को देखते हैं तो रिगवेद में मत्रों का जो उत्ता उचारर करके जो पुर सामिवेद का उद्गाता कालाता था जो मतलब मंत्रों का उचारर करता था कोहशन आपका बन जाएगा कि जो सामिवेद के मंत्रों का गायन करने वाला होता है या जो मंत्रों का वाचन करता है उसको क्या कहते हैं तो उगदाता या उदाता कहते हैं उदाता भीड़ाएगा तो इसको याद रखेगा अन्ने देखते अगला कोशन रिगवेदिक के कर्मकांडो को संपन करने वाले पुरोहित को अर्द अयू कहते हैं जो यजूर वेद के कर्मकांडो को संपन कराता है पुरोहित और इसके बाद कितने रतनियों का उल्लेक है तो बारा रतनियों एक सु भी होता है तो यह सब चीजे जो महतपूर महतपूर चीजे उसको रिगवेत का जो गयान करता है उसको होता करते हैं सामिवेत का जो गयान करता है उद्गाता का लाता है या जूर्वेत का जो उद्गायन करता है या करमकांडो को संपन करता है अरधायो करता है तो यह सब या था चावल था चना था तो आंसर क्या हो जायीगा वी सही हो हो जाएगा दोस्तों जए अध्याल का दोस्तों बात या जौव का क्या है उलेख है अन्य महतपूर तथ देखते हैं रिगवेद के दस्वे मंडल में खेती की प्रक्रिया का वर्डन मिलता है रिगवेद के दस्वे मंडल में एक चीज अन्य चीज मिल गई दस्वे मंडल में खेती की प्रक्रिया का वर्डन आपको दिखाई दे रिगवेद में चावल, नमक और मचली का उलेक नहीं है तो कोशन पूछा जा सकता है कि रिगवेद में किसका उलेक नहीं है तो उसमें किसका नहीं है तो चावल, नमक और मचली का उलेक नहीं है याद रखीगा चावल, नमक, मचली का उलेक नहीं है आप जैसे इसको कैसे य हाल ले ले या आपका बंगाल ले खासकर बंगाल तो वहां पर चावल और मचली बहुत चाते हैं लोग खाते हैं साइद वहां के बहुत ज्यादा पसंद करते हैं और वहां के चावल और मचली तो मचली में नमक भी पड़ता है तो इस तरह चावल मचली और नमक यह सब के सत्यो में दही करंद नामक भोज जह पदार्त क्षिए किया जाता था इसकी जुदि में जू को है या या बोलते हैं या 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 AM क्वेरी दोनों एक बात है्ट हैं तो दूदि हमें यो और जिसे यह कि यह डाल कर छीड जो एखीर जो कते हैं चPlease पकावदन चिसे पकावदन और जो में जैसे शत्त्व होता है तो सप्त्म में घडर कर जो बनाया जाता था उसको करम नमप भोज पदार्थ क्या है तैयार किये जाते थे दूट डाल दिया जाएगा जोव में तो उसको छीर पकवदन हो जाएगा अगर जोव में सत्तू और दही मिला दिया जाएगा तो करम नामक पदार्थ बन जाएगा जो खाने में आनन्द आएगा आगे चलते हैं 179 नमर कोशन है UPGIC प्रवक्ता परिच्छा में पूछा गया कोशन है रिग वैदिक आरे किस अना से परचित थे एक एक दे दिया है जोव दिया है तो आपसन आपका यह सही हो जाएगा जोव से ही परचित हो जाएगी कि जोव उनका पहले का था तो जोव सबसे ज्यादा उन आप लुक दे सकते हैं भारत में दस्मनों प्रणाली के विज्ञान का प्रारम किया था भारत में दस्मनों प्रणाली के विज्ञान का प्रारम किसने किया था यह बताना है भारत ने जैदेव ने पिंगल ने या आरे भट तो जो उत्तर सही होने का अनुमान है वो डी सही हो जाएगा और जी आइसी परवत्न परिच्छा में पुछा गया कोशन है तो आपसन आपका डी कर लेंगे और भट कोई आंसर करेंगे सबसे नद्दी की आंसर यही होगा व्याख्या देखिए दस्मलों परणाली के विज्ञान का प्रारम भारत में हुआ है यहां पर भारत में पुछ था तो आंसर आप कर लेते तुरंत की दस्मलों परणाली का जो मतलब उत्पत्ति कहां हुई है प्रारम कहां हुआ है तो भारत कर लेते हैं यह असान कोशन हो जाता लेकिन उसके जन्मदात्रा को पुछ दिया है तो आरभट करेंगे अच्छा रहेगा आगे दे काल में हुआ है तो गुप्त काल में हुआ है तो भारत में गुप्त काल में सुन्य तथा दस्मलों परणाली का क्या हुआ है अविसकार हुआ है आरभट इस काल के प्रसिद्ध वेज्ञानिक थे जिन्हों ने आरभट्टी नामक ग्रंत की रचना की है आरभट की पुस्ट जिसका नाम आर्यभट्टी है और उसकी रचना आर्यभट्ट ने किया है और इसी ग्रंथ में दस्मलों पढ़ा ली अंकगरित बीजगरित या जामती के नमीनतम सिध्धान्त है तो जो आर्यभट्टी है उसकी रचना आर्यभट्ट ने किया है और इसी जो एक ग्रंथ है इस इसी गरंत में आपको दस्मलों पढ़ना लें और अंक गडित और बीज गडित और जामती के जो नमीनतम सिधान थे वो सब इसी गरंत में आरभट्ती में आपको मिलते हैं आगे चलते हैं 181 नम्मर वैदिक आर्यों का प्रमुक भोज क्या था यह याद रखना है जव और चावल सब्जी और फल दूद और डेरी जव दूद डेरी उत्पादन सब्जी और फल अभी हमने दूद और डेरी की बात की थी तो option D आपका सही हो जाएगा रिग वैदिक जो आर रहे हैं वैदिक आर रहे हैं उनका मुख्य जो फसल था वो जो दूद उसका मिलाकर बनाते थे डेरी उत्पादन सबजियां और फल तो option D आपका सही हो जाएगा उनके बारे में वीडियो बनाये जाएगा तो आप लोग बने रहे हैं आपका ये series अच्छा खासा चल रहा है TGT PGT किसी भी exam में आप बैठने जा रहे हैं तो अच्छा खासा कर सकते हैं तो अब हम धार्मी कांदोलन पे वीडियो बनाएंगे कल से उसको भी आप चरूर कार के क्या करते थे भोजन करते थे दूद में जव डालकर छीर पकवदन तयार किया जाता था दूद में जब जव डालकर कोई खीर तयार करते थे हम लोग खीर करते हैं वो छीर पकवदन कर रहे थे जव के सत्तु को दही में डालकर करम नामक भोज पदार्थ क्या किया ज वही मासहार में मुख्यता भेड बकड़ी का प्रयोग होता था गायों को अगन्या कहा जाता था वद ना करने योग्य कहा गया है जबकि भेड बकड़ी का वद करते थे मासहारी के रूप में प्रयोग करते थे खाते थे आगे देखते हैं 182 नमर कोशन है और आपका साहित में किसे पुरंदर के नाम से जाना जाता है वैदिक साहित में किसे पुरंदर के नाम से जाना जाता है तो आप आंसर आपका ए अगनी है, बी है वडूर, सी है मित्र और डी है इंद्र तो आंसर आपको इंद्र करना पड़ेगा इंद्र को पुरंदर के नाम से जानते हैं 182 का डी आपका सही हो जाएगा पुरंदर किसको इंद्र को कहते हैं एक question पीछे करा चुके हैं व्याख्या देखिए, वैदिक सायत यार्थात रिगवेद में इंद्र को पुरंदर के नाम से जाना जाता है इंद्र को विश्व को स्वामी कहा गया है वो अमुख्यता युद्य का देवता था आर्यो का विचार था कि उसी ने असुरों पर विजय दिलाई थी रिगवेद में लगबग एक चोथाई सुक्त इंद्र को समर्पित है रिग में जो एक चोथाई सुक्त है वो किसको समर्पित है तो आपके इंद्र को समर्पित है इसको याद रखना है तो यह आपसे कोशन पूछा जाएगा तो एक चोथाई याद रखेगा अगला कोशन है आपका 183 नमर और वीडियो का आखरी कोशन है आगे जो वीडियो कराएंगे ओ धर्मी कांदोलन से है जिसमें जैन दर्म बहुत धर्म आपके सूफिस जो भी है आपके बैसरो धर्म इन सब को हम कराने का प्रयास करेंगे जितने भी दर्शन है उनको आप वैदिक सब्वेता था या वैदिक काल था वो समाप्त होता है दोस्तों और इस वीडियो का आखरी कोशन निमलिखित में से किस गरंत में सबसे पहला विवरर असपर्द्य पद के पद से संबंदित सामूहिक समूव के अर्थ में मिलता है जिसमें जन्म के आधार पर 183 का अंसर यह सही हो जाएगा दोस्तों विशुरु धर्म सुत्र में कोशन आपका है कि निमलिखित में से किस गरंत में सबसे पहला विवरर असपर्द्य पद से संबंदित उस सामूहिक अर्थ में मिलता है असपर्द्य ठीक है मतलब अस्पिस्यता से ले सकते हैं से पहला विवरर असपत धर्य पद से संबंदित उस सम्मूहिक उस सामाजिक सम्मूहिक के अर्थ में मिलता है जिसने जन्म के आंधहार पर अस्थाई रूप से अच्छूत माने जाने की निंदा की गई थी तो उस किसमे की गई थी तो आपके विशुरु धर्म सुत्र में की गई थी विश्रु धर्म याद रखेगा और ये एन ब्यरीय स्ट्र और अर। वैश्रु धर्मसुन को विश्रु इसमृती या वैश्रु धर्मसास्त्र भी कहा जाता है। सव अध्याऑ है जो विशुरु इस्तिमेटि यह वैशुरु धर्मशास्त्र है। उसमें कितने अध्याई तो सव अध्याएं टोटल। स्वशुर्पॉथम इस ग्रंत में असु सिसताइ सब्दा का उन्लेक इसी जो ग्रंथ है विशुरू धर्मसुत्र उसमें क्या है अस्पिस्य जो है सब्दका उल्लेक समाजिक सम्मू के अर्थ में मिलता है तो आपका विशुरू धर्मसुत्र में मिलता है तो स्वर्पत्थम इस ग्रंथ में अस्पिस्य सब्दका उल्लेक उस समाजिक सम्मू के अर्थ में मिलता है जिसे जन्म के आधार पर अस्थाई रूप से अच्छूत माने जाने की आलोचना की गई थी इस ग्रंथ में समाजिक विशुर्था को बनाये रखने के लिए चारो वड़ो आसर्मों और पड़िवारों समपत्ती बिवा के प्रकार संसकार जैसे अनेक महतपूर तत्यों का समावेशन किया गया है तो इस गरंथ में क्या क्या है दोस्तो तो जो विशुरू धर्मसुत्त्र या विशुरू इस्मीति है उसमें समाजिक व्यर्था को बनाये रखने के लिए चारो वड़ जो है जिसे आपके वर्ड जो आते हैं उसमें क्या है वर्ड जिसे ब्रामर छत्री और छुद्र वैस यह वर्ड हो गए आसरम हो गए चार आसरम है जैसे आपके ग्रहस्त हो गए बानप्रस्त हो गए सन्यास हो गए आपके और ग्रहस्त बानप्रस्त अन्यास ब्रहमचार है ठीक है ब्रहम तत्यों का क्या है समावेश किया गया है और एक किस गरंत में किया गया है तो विशुरू धर्म सुत्र में किया गया है यह थे खास कोश जनकारिया जो वैदिक सब्वेता से थे तो दोस्तों वैदिक सब्वेता या वैदिक काल यहीं पर समाप्त होता है कल से हम लोग जो पढ करेंगे जो आने वाले एक्जाम के लिए बहुत ही इंपर्टेंट टाफिक होने वाला है धन्यवासातियों नमस्कार सुब्रात्री